देश में lockdown के वक्त रमजान का महीना शुरू हो गया है। इसी को देखते हुए हरिद्वार जिला प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद नजर आ रहा है। जिला प्रशासन द्वारा रमजान के महीने में मुस्लिम समुदाय के लोगों से घर में रहकर इस त्योहार को मनाने की अपील की गई है। इसके लिए बाकायदा मुस्लिम समाज के धर्मगुरुओं के साथ जिला प्रशासन ने बैठक की है। मुस्लिम धर्मगुरुओं ने भी इस बात पर अपनी सहमति जताई है। वहीं कई जगह मुस्लिम समुदाय के लोग क्वारंटीन हैं, इनके लिए जिला प्रशासन द्वारा रोजा खोलने के समय पर भी खाने पीने का पूरा इंतजाम किया गया है। वहीं जिलाधिकारी ने हरिद्वार के शहरी क्षेत्रों में अभी भी पहले की तरह ही आवश्यक सामग्रियों से संबंधित दुकानें ही खोलने की बात कही है, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों में सभी तरह की दुकानें खोलने के आदेश हरिद्वार जिला अधिकारी द्वारा दिए गए हैं। इस दौरान जिलाधिकारी सी रविशंकर ने बताया कि रोजा रखने वाले लोगों के लिए भी सुबह 4 बजे और शाम रोजा खुलने के समय पर भी खाने पीने का पूरा इंतजाम जिला प्रशासन द्वारा किया गया है।
भारत सरकार का गाइडलाइन के अनुसार जो रूरल एरियाज में समस्त दुकानें जो है खुलेंगे, केवल जो है मार्केटिंग कॉम्प्लेक्सेस, शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस जैसे सिंगल ब्रांड या मल्टी ब्रांड वाला जो शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस वो नहीं खुलेगा। म्यूनिसिपल एरिया में हमारा एरिया जो है हॉटस्पॉट में है, तो इसलिए हमने एक निर्णय लिया है, केवल जो रेसिडेंशियल कॉलोनीज़ में जो दुकानें हैं या जो है स्टैंड अलोन शॉप्स हैं उनको छोड़ करके बाकी जो है मार्केट एरिया में तो हम किसी अन्य दुकान को खोलने नहीं देंगे। केवल अत्यावश्यक सेवाओं का ही दुकान खुलेगा। बाकी अन्य जो दुकानें जैसे आज कुछ कंफ्यूजन का स्थिति भी रहा है वो कल जो है नहीं खुलेंगे।
नेशन वन के लिए हरिद्वार से वंदना गुप्ता की रिपोर्ट।
नेशन वन की खबरों के अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, पसंद आई वीडियो को शेयर करना ना भूलें और ज़्यादा जानकारी के लिए लॉगिन करें www.nationone.tv पर। अधिक जानकारी के लिए आप हमें Twitter, Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो खबरों की ज़्यादा जानकारी के लिए बने रहें नेशन वन के साथ।